नमस्कार उत्रेकन समाचार में आपका स्वागत है मैं हिना जूशिया यह सबसे पहली नज़र डालते हैं आज के मुख्य समाचार उपर केंडरी ग्री मंद्री अमेठ शाह स्वासतेवम परिवार कल्यान मंत्री जगत प्रकाश नड़ा और रेड़ एवन सुचना और प्रसारण मंत्री अश्विनी वैशनव सहत कैंडरी मंत्रियों ने संभाला कारिभार केंद्री मंत्री मंडल की पहली बैचक में बड़ी सौगात, प्रधार मंत्री आवास योचना के अंतरगर तीन करोड अतरित घरों की निर्मान की दीज सुख्रती होके मंत्री पुष्कर सेंग धामी ने 15 जून से पहले मौनसुन सीजन की सभी तैयारिया पूरी करने के दिय निर्देश कहा जिलादिकारी आपदा प्रबंदन के लिए नोडल अधिकारियों की करी तैना दी और टिहरी के विबिन शेत्रों में कल राग जंगलों में फिर धत की आग वनकर्मियों ने इस समय रहते आबादी वाले शेत्रों पर बढ़ रही आग पर पाया काब और अब समाचार विस्तार से केंद्र सरकार के मंत्रियों ने आज नई दिल्ले में अपने अपने विभागों में कारेभार प्रहिंट कर लिया इनमें केंद्री ग्रही मंत्री अमित्षा, संसदी कारे मंत्री किरंडी जीजू, केंद्री पर्यावरन वन और जलवायू परिवर्तन मंत्री, भुपेंद्र यादव विदेश मंत्री डॉक्टर, एस जय शंकर, संचार मंत्री जोतिरादित्य संधिया, स्वास्थ और परि सूचना इवन प्रसारण राज्य मंत्री डॉक्टर एल मुरुगन और सूचना इवन प्रसारण मंत्राले के सचिव संजय जाजू ने श्री वैशनव का स्वागत किया। कारेभार संभालने के बाद पत्रकारों से बात करते हुए श्री वैशनव ने कहा। जनिता ने एक बार फिर प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी को देश की सिवा करने का आशिरवात दिया है। उन्होंने कहा पिछले दस वर्षों में श्री मोदी लोगों के जीवन में बहुत बड़ा परिवर्तन लाए हैं। विभारत की अर्थविवस्था को ग्यारवे स्थान से पाचवे स्थान पर ले आए हैं। फैसले लिए हैं। नौजवानों के लिए एक बहुत मजबूत नीव खड़ी करनी है। और हमारी नारी शक्ती माँ और बहनों के लिए जो एक एमपावर्मेंट की सरकार रही है दस वर्षों की। उसी भावना के साथ सेवा करेंगे। प्रदान मंत्री शिनरेंदर मोदी जी को मेरा उर्दे से आभार सेवा का मौका दिया। सरकार आवस आवशक्ताओं को पूरा करने के लिए घरों की निर्मान के लिए तीन करोड अतिरत ग्रामेंट और शहरी परिवारों को सहायता प्रदान करेगी। कल नई दिली में नवगढ़त अन्डिय सरकार की पहली कैबिनिट बैठक में इस संबंद में फैसला लिया गया है। केंदर सरकार ने पात्र ग्रामेंट और शहरी परिवारों को बुनियादी सुविधाओं वाले घरों के निर्मान के लिए सहायता प्रदान करने के लिए 2015 से प्रदानमत्री आवास योजना लागू की है। 21 जून को मनाय जाने वाले दस्वें अंतराश्ट्रिय योग दिवस को लेकर दीश में बढ़ा उत्साहा है। श्री मोदी ने कहा कि हर किसी को योग को अपनी जीवन का अभन अंग बनाने के लिए प्रतिबर्ध होना चाहिए। और दूसरों को भी इससे अपनी जीवन का हिस्सा बनाने के लिए प्रोचसाहित करना चाहिए। समीक्षा बैठक में मुख्यमंत्री ने सभी विभागों को 15 जुन तक आपदा प्रबंदन के लिए नूडल अधिकारियों के तैनाती करने के भी निर्दिश दिये हैं। मुख्यमंत्री ने सभी जिलाधिकारियों को निर्देश दिये कि जनपदों में ऐसे छेतर जहां भोसकलन की समस्याय रहती हैं। मुख्यमंत्री ने बैठक में अधिकारियों को निर्देश दिये कि आपदा के द्रिश्टी गत त्वरित राहत और बचावकारे के लिए हेलिकॉप्टर की विवस्था भी रखी जाएं। आपदा प्रबंदन की द्रिश्टी से ही अल्मोडा जनपद के सरिया पानी में SDRF बैटालियन खोलने के निर्देश भी मुख्यमंत्री ने दिये। हमारे लिए एक सुनोती जैसा होता है कि किसी ने किसी रूप में हमको आपदाओं का भी सामना करना पड़ता है। अदिवरिश्टी का सामना करना पड़ता है। नदी नालों की जो बाड़ा आती है उसका भी सामना होता है जल भरा होता है। तो उसी से सम्मन्दी क्योंकि आगे हमको किस प्रकार से काम करना है हमारा पुरा एड्मिस्टेशन एक एक्सन मोड में रहे और जहां भी जरुत हो उससे पहले से जो तैयारिया करनी है वो सब तैयारियों के लिए कि कहीं जहां साफ सपाई होनी है जो नाले बंद हो गए हैं उन सब फोला जाए, कहीं पर पुला जमा हो जाता है, वो सब चीजे हैं, और साथ में ऐसे समय में रोड़े बंद हो जाती है, रोड़े भी खुलें, चुकि चारद हम यात्रा भी चल रही है, तो उसका भी विशे सुरूप से, चुकि यह है कि कहीं मार्क ज्यादा लंबे समय तो इस सब इसे में पर बात करें हैं, यहाँ वक्त चला है, चोटे से विराम का जल्द हाजिर होते हैं। तो बैंक आपको कुछ जुरूरी बैंकिंग सोगता है, घर बैठे बैठे दे सकता है। RBI कहता है, जानकार बनिये, सतर करें। विराम के बाद आप सभी का पुना स्वागत। तीरी जन्पत में तीरी के चवाल खेद, बुडोगी का डांडा, पुखाल रेंज के खैट परवत के आसपास असेना टिप्रीचेतर समेत विबिन रेंजों के जंगलों में आग लगने से वन संपदा को नुकसान हुआ है। कर्शाम जिला मुख्याले के पास चवाल खेद में शौर्ट सरक्रित होने के बाद बुडोगी का डांडा में जंगल में आग पहल गई। वनकर्मियों द्वारा देर रात तक आग बुचाने की प्रयास किये गए। समय रहते वनकर्मियों के प्रयास से बुडोगी का डांडा और चवाल खेद के बस्तियों को आग से बचाया गया। वो कल काबू कर ली गए हैं फाय टीम के दौड़ा और अब तक अगर मैं टीरी जंपत के बाते की करूं तो इस वनागनी काल में 326 घटनाई हो चुकी हैं जिसमें से 154 घटनाई हमारे आरक्षित बन्चीतर में हुई हैं और 122 घटनाई हमारे सिभिल बन्चीतर में हुई ह और कुल मिलाकर दोनों प्रगार की घटनाओं अब तक 406 के असपास हेक्टेर हमारा वन मुहीं प्रभावित हुए है और इन सब के साथ साथ हमने अर्सामाची के अतवतों और आजबतों के खेलाव भी करवाई करते हुए वहीं वनों में आग लगने से जन जीवन में भी इसका प्रभाव पड़ा है जलास पतल बौराडी के चिकितसा अधिक्षक अमित राई ने बताया कि धुए की कारण डोगियों की संख्या में भी व्रती हुई है एलर्जी और दमा के मरीजों को सांस लेने में दिक्कतों की ज्यादा शिकायते आ रही है आग का लगना कॉमन है हमारे फाड़ों पर आग लग रही है काफी जिससे धुन बढ़ने हुए हैं तो पेचेंटों में खास्तों से जिनको सांस की बिमारी है उनको बहुत धिक्कत हुरी है, वो भी हा रहे हैं, कुछ बच्चे हैं जो इलर्जिक कुष के साथ आ रहे हैं और बहुत से लोग आंकों में जलन और इसके हैं गुए हैं मोक्रिण रवाचन अधिकारी ने सामाने लोग सभाद चुनाओ 2024 के दौरान पूरी प्रदेश में शांते पूर्ण तरीके से चुनाव संपन कराये जाने हे तू सबी जराजनेतिक दलों का अभार व्यक्त किया। पैकल्पिक दस्तावेजों का प्रयोग भी किया जा सकता है। उन्होंने आदर्श आचार सहीता की संब्द में भी जानकारी दी। साथ ही FST टीमों को सक्रिया कर दिया गया है। वहीं अन्य तैयारिया भी शुरू कर दी है। उन्होंने बताया कि बज़ुनाद विधान सबा में कुल एक लाख दो हजार एक सो पैतालिस मत दाता है। जिन में से बावन हजार चार्सो पिचासी पुरुश, उन्चास हजार 658 महिला और दो अन्य मत दाता है। विधान सबा में 210 मत देस थल है। चुनावर प्रक्रिया की जानकारे देते हुए बताया कि जन्पद में आगामी 15 जुलाई तक आदर्श आचार सहीता प्रभावी रहेगी। इससे पूर्व 14 जुन को अधिसूचना जारी की 24 जुन को नावंकन पत्रों की जा, 26 जुन को नामबापसी के अंतिम की थी, 10 जुलाई को मतदान और 13 जुलाई को मतगरना की थी, निर्धारित की गई है। वही कॉंग्रिस प्रदेश अधियश करन महरा ने आज जन्पद मुख्याले, गोपेश्वर और जूशिमत में बजुनात विधान सबा अप्चुनाओ को लेकर कॉंग्रिस पदाधिकारियों और कारेकरताओं की बैठचक ली। इस दोरान उन्होंने कहा कि ये अप्चुन में उन मुद्दू के बहुत भी और मुझे पूरी उनीद है कि हम जीते के मंगलौ और इस लोकसभा में हम 25,000 से लगबग जीते हैं और मंगलौ की सीट हम जीतने जा रहे हैं तो हम वहां के लिए लिए लेकिन इस सीट को हम विशेश तवज़ु दे रहे हम सारे सीनियर्स क जितने भी हमारे कर्मट कारी करता हैं पूरे प्रदेश के वरिश जन हैं ठीक ठाक बुलने वाले जिनको जादा नौलेज हैं उन लोग की डूटी हम यहां नियाए 25 तरफ पर लगा रहे हैं और यहां के कारी करताओं की मदद से वो सभी लोग कोशिश करेंगे कि हम महौल और जो धोका गाजियन भंडारी ने कॉंग्रिस पार्टी को दिया है उसका हम बदला लेंगे वहीं दूसरी और चमुली जिले में भाजपा के वरिश्ट उपाध्यक्ष मनोज भंडारी ने कहा कि भाजपा ने उप्चुनाव को लेकर अपने तयारियां शुरू कर ली हैं श्रीकरी ही पार्टी की प्रत्याशे की घोशना हो जाएगी उन्होंने दावा किया कि प्रधारमेट्र मोधी और मुख्यमंत्री पुषकर सेंगधामे की नेतरत्व में भाजपा प्रत्याशी भारी महुमत से विजय होगा कि आयोग के द्वारा जो है उप्चुनाव की अधिशुषना जारी कर दी गई है निश्चित रूप से अभी भार्तिय जनता पार्टी का प्रत्याशी करता चुनाव के लिए तत्पर है हमारे शीष्ट नेतरत्व द्वारा जल्दी प्रत्याशी के चैन करके हमारे भीच म में जा रही है और निश्चित रूप से भार्चे जनता पार्टी उप्चुनाव के लिए पूर्ण रूप से तयार है उत्तरखन के समाचारों में आज बस इतना ही चलते चलते मुख्य समाचार एक बार फिर केंद्री ग्रही मंत्री अमित शाह स्वास्तेवं परिवार कल्यान मंत्री जगत प्रकाश नडड़ा और रेड एवन सूचना और प्रसारण मंत्री अश्वनी वैशनव सहत कई केंद्री मंत्रियों ने संभला कारिभार केंद्री मंत्री मंडल की पहली बैचक में बड़ी सौगात प्रधार मंत्री आवास योचना के अंतरगा तीन करोड अतरित घरों की निर्मान की दीज सुईक्रिती होके मंत्री पुषकर सेंगधा मिने 15 जून से पहले मौनसुन सीजन की समी तैयारिया पूरी करने के दिय निर्देश कहा जिल अधिकारी आपदा प्रबंदन के लिए नोडल अधिकारियों की करी देनाती और टिहरी के विबिन शेत्रों में कल राग जंगलों में फिर धत की आग वनकर्मियों ने समय रहते आबादी वाले शेत्रों पर बढ़ रही आग पर पाया काबू प्रदेशी जुड़ी अब्डेट्स के लिए आप हम से सोचल वीडिया के माध्यम से भी जुड़ सकते हैं हमारा एक्स हैंडल है डिडीन्यूस अंडर स्कोर तहरादून हमारा फेस्बुक पेज है डिडीन्यूस उत्राकंट हमारे यूट्यूब चैनल डिडीन्यूस उत्राकंट को आप सब्सक्राइब करें और हमारे इंस्टाग्राम पेज डिडीन्यूस उत्राकंट को भी आप फॉलो कर सकते हैं नमस्कार